बॉलिवूर्ट स्टार केट्रीना कैफ और विकी कोशल की शादी ने सबसे ज्यादा चर्शा बटोरी है एक्टर की तस्वीरें अभी भी शोशल मेडिया का तापमान बढ़ाई हुए है लेकिन उनके अलावा कोई और भी है जो खूब चर्शा बटोरा है वो है विकी के चोटे भाई सनी कोशल की गल्फरिंड शर्वरी वाक उनको लेकर खबरों का बाजार गर्म है लोग उनके तारीफ में पुल बांध रहे हैं कैट की देवरानी तक कहकर उन्हें पुकार रहे हैं जो तस्वीरे शोशल मेडिया पर वाइरल हो रही है उन तस्वीरों में विकी कॉशल और केट्रीना कैफ के पूरे परिवार को तो सभी जान चुके होंगे आगे का वीडियो देखने से पहले हमारे चैनल एन बॉलिवुट को अगर आपने भी तिक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चल्री से कर लें इसके साथ ही आपको यहां दिख रही घंटी भी बजानी है ताकि जब भी कोई नए वीडियो आए तो आपको तुरह नोटिफिकेशन मिल जाए आपको बता दें किस वारल तस्वीर में केट्रीना कैफ की होने वाली देवराने शर्वरी वाख भी हैं जिने खुब पसंद किया जा रहा है शर्वरी की बात करें तो वो एक बड़े खांदान से तालुकाथ रखती हैं वो एक बड़े खानदान से आती है एक्ट्रिस शरवरी वाग और सनी कोशल के रिलेशन के चर्चे तो काफी समय पहले से ही है लोगों को दोनों के प्यार की खबर पहले से ही थी लेकिन शादी में देखने के बाद खबरों को और भी ज्यादा हवा मिल गई है शरवरी विकी केट्रीना की शादी में काफी खुबसूरत लग रही थी मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार शरवरी वाग विकी कोशल के छोटे भाई सनी कोशल को डेट कर रही है बता दें कि शरवरी का कैट की शादी में आना तो लास्मी था आखिर वो विकी के छोटे भाई की गर्फरिन जो है वो शादी को खुब इंजॉय करती हुई नजर आई केट्रीना कैफ ने शादी की जो इंसाइड तस्वीरे फैंस के साथ शेयर की हैं उनमें शरवरी केट्रीना के साथ ज़स्ट मेडू भी दिखाए दे रही है आपको बता दें कि शरवरी का जन 14 जून 1996 को मुंबई में हुआ है शरवरी वाग पेशे से एक्ट्रिस है और मॉडल है शरवरी महाराश्ट के पूरो मुख्यमंत्री और शिफसेना के दिगश्रेता मनुहर जोशी की नातिन है उन्होंने मुंबई के ही दादर पार्सी समय से आ रही थी कपल्स की शादी को लेकार फैंस के बीच काफी क्रेस था क्योंकि शादी को पूरी तरह से गोपनी रखा गया था जैसे ही कैट और विकी ने अपनी शादी की तस्वीरों को साजह किया वैसे ही लोगों ने लाइक्स और कमेंट्स की बारिश कर दी तो आप को हमारा ये वीडियो कैसे लगा और आप कौन से टॉपिक पर वीडियो देखना चाहते हैं हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं इसके साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें